हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे चाशनी वाली मीठी gujiya. तो चलिए शुरू करते हैं। gujiya बनाने के लिए दो cup Maida ले लिया है मैंने। ग्राम में 500 ग्राम Maida ले लेंगे और उसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे refined oil. तो ऑयल मैंने आधा cup ऑयल ले लिया है। ऑयल ऐड करने से gujiya लंबे समय तक खस्ता रहती हैं। साथ ही में इसमें ऐड कर देंगे एक चम्मच ghee और सभी चीज़ों को अब हम मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे मैदे के साथ तेल को। तो तेल भी मिक्स हो गया है मैदे के साथ। तो अब इसका हम एक सॉफ्ट सा डो बना के तैयार कर लेंगे। तो डो तैयार करने के लिए मैंने यहाँ पे हल्का गुनगुना पानी लिया है और इससे हम एक सॉफ्ट सा डो तैयार कर लेंगे। थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे और आटा गूँथ के तैयार कर लेंगे। तो देखिए कि मैंने आटा भी गूँथ के तैयार कर लिया है और इसे हम 15 से 20 मिनट रेस्ट पे छोड़ देंगे। जब तक आटा सेट हो रहा है तब तक हम और चीज़ों की तैयारी कर लेंगे। तो gujiya के लिए stuffing तैयार कर लेते हैं। gujiya के लिए stuffing तैयार करने के लिए मैंने कुछ dry fruits ले लिए हैं, नारियल के टुकड़े ले लिए हैं बारीक काट के, काजू, अखरोट और बादाम ले लिए हैं, आधा कटोरी लगभग सभी को ले लिया है। और किशमिश ले ली है बारीक काट के, इन्हें भी आधा कटोरी ले लिया है। तो इनको हम फ्राई करेंगे। और साथ ही में मैंने एक कटोरी यानी कि 200 ग्राम khoya लिया है। ये khoya मैंने घर पर ही बना के तैयार किया था। एक लीटर दूध से एक कटोरी khoya बन के तैयार हो जाता है। घर पर ही khoya कैसे बना के तैयार करें इसका वीडियो मैं पहले ही अपलोड कर चुकी हूँ, जिसका लिंक आपको ऊपर दिए गए आई बटन में शो हो रहा होगा और डिस्क्रिप्शन में भी मैंने प्रोवाइड करा दिया है, तो आप वहाँ से भी चेक कर सकते हैं। और elachi powder ले लेंगे। तो ये चार पांच इलायचियों को कूट के मैंने इसका पाउडर तैयार कर लिया था। और अब हम dry fruits को फ्राई कर लेते हैं। सबसे पहले एक पैन में हम डेढ़ चम्मच ghee ले लेंगे। ज़्यादा ghee नहीं लेना है हमें, थोड़ा सा ghee लेना है क्योंकि हमें इन्हें हल्का सा फ्राई करना है। तो ghee पिघल गया है, इसमें dry fruits को ऐड कर देती हूँ मैं। फ्राई करने से dry fruits लंबे समय तक ख़राब नहीं होते हैं और मसाला भी हमारा अच्छा रहेगा। तो सभी चीज़ों को हम फ्राई ज़रूर कर लेंगे और हल्का सा इन्हें रोस्ट कर लेंगे। फ्लेम मीडियम ही रखें। तो देखिए dry fruits भी रोस्ट हो गए हैं। दो मिनट हमने इन्हें रोस्ट कर लिया था।
अब इसे हम एक चौड़े बर्तन में ट्रांसफ़र कर देंगे, जिसमें हम गुजिया की stuffing तैयार करेंगे। उसमें हम इन्हें ट्रांसफ़र कर देंगे। तो इस तरीके से कोई चौड़ा बर्तन ले लें जिसमें आप गुजिया की stuffing तैयार करें। तो इन्हें भी मैंने ट्रांसफ़र कर दिया है। और अब इसी पैन में हम खोया या मावा को फ्राई कर लेंगे। तो इसे मैं निकाल लेती हूँ। ये फ्रिज में रखा था मैंने, इसीलिए थोड़ा सख्त हो रखा है। तो थोड़ा तोड़ के इन्हें पीसेस में ले लेते हैं और उसके बाद इन्हें फ्राई कर लेंगे। खोया भी फ्राई ज़रूर करें आप, ये जल्दी ख़राब नहीं होता है ऐसे में, और मसाला भी हमारा अच्छा रहता है। गुजिया लंबे समय तक अच्छी चलती हैं। आप इन्हें ज़्यादा अमाउंट में बना के खा सकते हैं। तो देखिए खोया भी फ्राई हो गया है, तो इसे एक बर्तन में निकाल लेती हूँ मैं। तो खोया को मैंने उसी बर्तन में निकाल लिया था जिसमें dry fruits ऐड किए थे। अब इसे हम ठंडा होने देंगे थोड़ा। अभी ये गर्म है तो इसमें इस स्टेज पे हम चीनी ऐड नहीं करेंगे। तब तक हम अपनी चाशनी बना के तैयार कर लेते हैं गुजियों के लिए। तो इसे साइड रख देती हूँ और एक पतीला ले लें और उसमें ऐड करेंगे हम दो cup चीनी। चीनी ऐड करने के बाद उतना ही अमाउंट में हम इसमें पानी ऐड करेंगे। दो cup चीनी ली थी तो दो cup हम पानी ऐड करेंगे और इसे मीडियम फ्लेम पे हम पकने के लिए छोड़ देंगे। तो इसे अब मीडियम फ्लेम पे पकने के लिए छोड़ देते हैं, तब तक चीनी पिघल जाएगी, जब तक हम गुजिया के लिए stuffing तैयार करेंगे। तो अब खोया चेक कर लेते हैं। तो ये खोया भी ठंडा हो गया है। आप इस तरीके से हाथ लगा के चेक कर लें, ये हल्का सा गर्म हो तो अब इसमें हम और चीज़ें ऐड करेंगे। तो अब ये हल्का सा गर्म रह गया है, बाकी ठंडा हो गया है। तो इसमें elachi powder ऐड कर देती हूँ मैं सबसे पहले और इसे मिक्स कर लेंगे। खोया में थोड़ी गांठें बन गई हैं, तो stuffing के लिए हमें एकदम बारीक चाहिए मसाला। तो इसको इस तरीके से चम्मच की हेल्प से मैश कर लेती हूँ मैं और elachi powder भी साथ ही में मिक्स हो जाएगा अच्छे से। तो देखिए ये सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं। अब इसमें हम चीनी ऐड कर लेंगे। तो ये पाउडर शुगर ले ली है मैंने आधा cup और अब इसको मिक्स कर लेते हैं।
तो देखिए पाउडर शुगर भी अच्छे से मिक्स कर दी है stuffing में। तो अब हमारी गुजिया के लिए stuffing बनके तैयार है। तो इसे हम साइड रख देंगे और अब चाशनी चेक कर लेते हैं। तो देखिए चीनी भी पिघल गई है, तो इसे 10 मिनट और पका लेते हैं चाशनी के लिए। 10 मिनट बाद चाशनी बनकर भी रेडी है। आप इस तरीके से करची में थोड़ी सी चाशनी ले लें और हाथ की हेल्प से चेक कर लें। तो हमें एक तार की चाशनी नहीं चाहिए, बस ये हल्की सी हाथ पे चिपकनी चाहिए, जैसे शहद चिपकता है हाथ पे। तो चाशनी भी बनके तैयार है। गैस का फ्लेम बंद कर लेंगे, इससे ज़्यादा इसे नहीं पकाएंगे। और अब इसे हम प्लेट से ढक देते हैं ताकि ये जल्दी ठंडी ना हो। और अब हम गुजिया बना के तैयार कर लेंगे। तो आटा चेक कर लेते हैं। तो देखिए आटा भी अच्छे से सेट हो गया है। अब इसकी हम लोइयाँ बना के तैयार कर लेंगे। तो इस तरीके से हम मीडियम साइज़ की लोइयाँ ले लेंगे। ज़्यादा पतली लोइयाँ नहीं लेनी है हमें, नहीं तो गुजिया फट सकती है। चाशनी वाली गुजिया की जो लेयर होती है वो थोड़ी मोटी ही होती है, तो हमें इनकी लोइयाँ भी इसी तरीके से मोटी लेनी है। तो एक एक करके मैं सभी लोइयाँ बना के तैयार कर लेती हूँ इसी तरीके से। तो ये सभी लोइयाँ बना के मैंने तैयार कर ली है। तो अब हम गुजिया बना के तैयार करते हैं। तो इसे मैं साइड रख देती हूँ और चकला ले लेती हूँ। एक लोई ले लेंगे हम और इसे बेल लेंगे। बेलते समय इस चीज़ का हमें ध्यान रखना है कि जो सेंटर में है यहाँ पे इसकी थिकनेस मोटी होनी चाहिए और किनारों पे इसे हमें पतला करना है। बीच में इसे मोटा रखें और किनारों पे पतला करें। बेलन से हमें किनारों पे इन्हें प्रेस करते हुए पतला कर लेना है और बीच में मोटा ही रखना है ताकि तलते समय गुजिया फटे ना। अब इसमें stuffing भर देते हैं गुजिया की। तो यहाँ पे मैंने दो चम्मच stuffing ली है। आराम से सावधानी से आप डालें। एक चम्मच और डाल देती हूँ और उसके बाद हम इनके किनारे पानी लगा के बंद कर लेंगे। तो एक कटोरी में इस तरीके से पानी ले लिया है मैंने और उंगली में पानी लगा के हम इनके किनारों पे पानी लगा देंगे और गुजिया को बंद कर लेंगे। तो सावधानी से बंद करना है, गुजिया की stuffing बाहर ना आए। इस तरीके से आराम से इसे प्रेस कर लेंगे ताकि ये एक साथ चिपक जाए।
इस तरीके से बंद कर लें और अब हम इनको शेप दे देंगे। तो शेप देने के लिए हमें इसे इस तरीके से फोल्ड करना है और आगे से प्रेस कर लेना है। एक बार और देखिए, इसे इस तरीके से फोल्ड करना है और आगे से प्रेस कर लेना है। बहुत ही आसान है। फोल्ड किया और आगे से प्रेस कर लिया पार्ट को और उसी पार्ट को फिर हमें फोल्ड कर देना है इस तरीके से। इसी तरीके से पूरा शेप आ जाएगा गुजिए का। प्रेस किया और फोल्ड कर दिया। बहुत ही आसान है दोस्तों। फोल्ड किया और प्रेस कर दिया। ये देखिए इस तरीके से फोल्ड करेंगे और प्रेस करते हुए जाएंगे तो आराम से इसका शेप भी आता जाएगा। और लास्ट में इस पार्ट को हमें थोड़ा सा प्रेस कर लेंगे पहले और उसके बाद इसे इस तरीके से अंदर की तरफ घुमाते हुए फोल्ड कर देंगे। तो ये गुजिया भी बनके तैयार हो गई है। इसी तरीके से सभी गुजिया बना के तैयार कर लेंगे और इसे मैं एक एक करके प्लेट में रख दूंगी सबको। और एक कॉटन के कपड़े से आप इसे कवर कर ले ताकि गुजिया सूखे ना।
ये मैंने सभी गुजिया बना के तैयार कर ली हैं। तो टोटल हमारी पंद्रह गुजिया बन के तैयार हुई हैं। तो अब हम इन्हें तल लेते हैं। ये कढ़ाई में मैंने तेल रख दिया था गरम होने के लिए और इसे मैं चेक कर लेती हूँ एक बार गरम हो गया है कि नहीं। तो हमें ज़्यादा गरम तेल नहीं चाहिए, हल्का गरम ही तेल चाहिए, क्योंकि इसे हम मीडियम से मीडियम लो फ्लेम पे पकाएंगे अच्छे से। तो ये लोई ऊपर आ रही है और हल्का सा तेल गरम हो गया है। तो इसी स्टेज पे गुजिया को भी हम फ्राई करेंगे। देखिए लोई ऊपर आ गई है, तो इसे मैं निकाल लेती हूँ। गुजिया डाल देती हूँ मैं अब इसमें एक एक करके। फ्लेम मीडियम ही रखें। अब इसे हम मीडियम फ्लेम पे अच्छे से पकने देंगे। धीरे धीरे गुजिया अपने आप ऊपर आएंगी, उसके बाद इसे हम पलटेंगे। तो देखिए दोस्तों, गुजिया अपने आप तल के ऊपर आ गई है। अब इन्हें हम पलट देंगे। आराम से पलटें, सावधानी से।
और दूसरी साइड से भी पका लेंगे चलाते हुए। देखिए दोस्तों, ये गुजिया भी फ्राई हो गई हैं, तो इन्हें मैं निकाल लेती हूँ। इस तरीके से हमें इन्हें अच्छे से फ्राई कर लेना है ताकि इनकी ये जो लेयर है ये सख्त रहे। और इन्हें मैं निकाल लेती हूँ, इन्हें भी निकाल लेती हूँ। तेल अच्छे से निकाल दें इनका। उसके बाद इन्हें हम चाशनी में डिप करेंगे। इन्हें निकाल लिया है मैंने, तब तक हम और गुजिया पकने के लिए छोड़ देंगे। चाशनी जो हमने तैयार की थी इसमें हम इन्हें डिप कर देंगे। तो एक एक करके हम इन्हें इसमें डाल देंगे। सारे एक बार में नहीं डालेंगे, थोड़ा थोड़ा करके हम इन्हें डिप करेंगे। इन्हें दोनों तरफ से डिप कर देंगे चाशनी में और पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे। पाँच मिनट के लिए इन्हें इसमें डिप करके छोड़ देते हैं, तब तक हमारी और गुजिया भी बनके तैयार हो जाएंगी। तो देखिए दोस्तों, ये चाशनी में अच्छे से डूब गए हैं, पाँच मिनट हो गए हैं। तो मैं इन्हें निकाल लेती हूँ एक एक करके और उसके बाद हम जो और गुजिया फ्राई कर रहे हैं उन्हें इसमें ऐड कर देंगे। तो इन्हें निकाल लेती हूँ मैं एक एक करके, आराम से सावधानी से निकालें। देखिए कितनी सुंदर लग रही हैं, खाने में और भी स्वादिष्ट होंगी। तो इन्हें निकाल के प्लेट्स में रख लेती हूँ मैं। इसी तरीके से सभी को निकाल लेती हूँ मैं। तो ये देखिए गुजिया मैंने निकाल ली है। तो इसी तरीके से मैं और गुजियों को भी फ्राई कर लूँगी और चाशनी में डाल के निकाल लूँगी। ये इसी तरीके से मैंने सभी गुजिया बना के तैयार कर ली थी और इसे थोड़ा सा गार्निश कर देंगे हम पिस्ते से।
थोड़ा थोड़ा इसमें हम पिस्ता ऐड कर देंगे ऊपर से। होली आने वाली है तो इस तरीके से आप मीठी गुजिया बना के चाशनी वाले घर पे तैयार करें और सभी का मुंह मीठा करें इस होली में। आप सभी की होली बहुत ही शुभ हो। हैप्पी होली टू ऑल। तो देखिए मैं आपको इसको तोड़ के दिखाती हूँ। एकदम चाशनी से भरी हुई कितनी स्वादिष्ट गुजिया बनके हमारी तैयार हुई है दोस्तों, एकदम फ्रेश, बाजार से भी अच्छी। और अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.